भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महानायक बनने का अवसर खो दिया। जी हाँ, अफगानिस्तान पर लाखों करोड़ों रुपए का निवेश करने और 2014 में प्रधानमंत्री बनने के बाद दोस्ती का नया गठबंधन करने के लिए जाने माने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जिस तरह अफगानिस्तान पर तालिबान का रातों रात कब्जा हो गया और मौन देखते रहे, ये देश भर में चर्चा का विषय बना हुआ है। मोदी जिन्होंने अपनी छवि दुनिया में एक प्रभावशाली नेता के रूप में बनानी थी, तो ये उनके पास एक सुनहरा अवसर था। दरअसल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अफगानिस्तान के राष्ट्रपति से बातचीत करके उनकी मदद का हाथ बढ़ा देती तो दुनिया में मोदी और भारत की छवि कुछ अलग तरह से निखर कर सामने आ सकती थी। कहते हैं संकट के समय ही आदमी की पहचान होती है, ये एक पुरानी कहावत भी है। सभी जानते हैं भारत और अफगानिस्तान वर्षों वर्षों पुराने मित्र हैं और हाल में इस मित्रता का रिक्वल मोदी जी ने अफगानिस्तान को हर संभव सहयोग करके और वहां जा करके किया था। उनके भाषण गूगल पर उपलब्ध हैं। ऐसे में दृढ़ता का परिचय देते हुए नरेंद्र मोदी ने आगे बढ़ करके तालिबान का मुकाबला किया होता तो शायद राजीव गांधी की तरह उनकी छवि भी दुनिया में प्रभावशाली बनकर के सामने आ सकती थी। बताते चलें कि प्रधानमंत्री पद पर रहते राजीव गांधी ने श्रीलंका में लिट्टी के खिलाफ शांति सेना भेजी थी, जिसके परिणाम स्वरूप श्रीलंका और भारत के संबंध और भी मजबूत हुए थे और दुनिया में एक संदेश गया था कि भारत अपने आस पड़ोस जहां भी अशांति फैलती है और मदद की आवश्यकता होती है तो आगे आ जाता है। मोदी के लिए इसका दुनिया की राजनीति और मिजाज पर गहरा असर पड़ता। ये दुनिया की महाशक्तियों के लिए भी एक सबक होता। अमेरिका जब अफगानिस्तान को छोड़कर नौ दो ग्यारह हो रहा था, सारी दुनिया आतंक के सामने नतमस्तक थी। ऐसे में नरेंद्र मोदी का एक्शन दुनिया के लिए एक नजीर बन जाता। अफगानिस्तान पर जब तालिबानियों लड़ाकों ने आक्रमण किया, उस समय उनकी संख्या पचहत्तर हजार बताई गई है और अफगानिस्तान की सैनिकों की थी तीन लाख। और तो और अफगानिस्तान के पास हवा से आक्रमण करने के सैन्य साधन भी थे जो तालिबानी आतंकियों के पास नहीं थे। हमारा मानना है पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की नीति के अनुरूप श्रीलंका में जैसे उन्होंने शांति सेना भेजी थी, अगर तालिबानियों के हमले के समय भारत अपनी शांति सेना अथवा बांग्लादेश निर्माण के समय की तरह सामने आता तो निश्चित रूप से पचहत्तर हजार तालिबानियों को आत्मसमर्पण करने के अलावा कोई विकल्प नहीं बचता और पूरी बाजी नरेंद्र मोदी और भारत के हाथों में होती। तालिबानियों के आत्मसमर्पण के लिए भारत को बड़ा बलिदान भी नहीं देना पड़ता और चीन, पाकिस्तान तथा रूस जो तालिबानियों के खैरख्वाह बने हुए हैं, उनको बोलने का कोई अवसर ही नहीं मिलता। राजनीति के जानकार वरिष्ठ पत्रकार आर के पालीवाल के मुताबिक ऐसी स्थिति में पूर्व से स्थापित राष्ट्रपति और अफगानिस्तान सरकार, जिससे भारत का मित्रवत संबंध है, उसी सरकार का अस्तित्व में रहता। अफगानिस्तान की सरकार ने भारत सरकार से मदद की गुहार ना भी लगाई हो, उसके उपरांत भी भारत विश्व मंच पर बड़ी दृढ़ता के साथ अपनी बात रख सकता था कि पदस्थ सरकार पर आतंकियों के हमले को रोकने और पड़ोसी देश होने के कारण उसने ये कदम उठाया है। इसी के चलते आज भारत की जो ऊहापोह की स्थिति नहीं रहती और भारत की पूरे विश्व में एक नई छवि भी बनती। लेकिन अब भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महानायक बनने का अवसर खो दिया और शायद अब ये मौका कभी मिले। आप देख रहे हैं द दस्तक 24। नमस्कार।